Friends, good morning. स्वागत है आपका Unacademy प्लेटफॉर्म पर। My self Sandeep Rajpoot, आपका प्लस एजुकेटर, और आज हम डिस्कस करेंगे आपके साथ में जनवरी के करंट अफेयर्स। ओके, ये अभी जो आपका एग्ज़ाम होना है यूपीपीसीएस, उसके रिगार्डिंग मैं ये सीरीज लेके आया हूँ जिसमें हम जनवरी से लेके आपका अगस्त तक का करंट अफेयर्स कवर करेंगे। इसमें क्वेश्चन नहीं है, लेकिन वो सारे इंपॉर्टेंट टॉपिक डिटेल में मैं लेके चलूंगा जो आपसे पूछे जाते हैं। लाइक कुछ भी हो सकता है उसमें, गवर्नमेंट की जो योजनाएं हैं उनसे, government policy, different state policy, आपका गेम्स से रिलेटेड, आपका साइंस से रिलेटेड, अवार्ड जो आपसे पूछे जाते हैं, पॉपुलर प्लेसेस, व्यक्ति, घटनाएं, जो कुछ भी आपका करंट के दायरे में आता है वो मैं मंथ वाइज सारा कंप्लीट कराने की कोशिश करूंगा आपको कि उससे बाहर आपका करंट का कोई भी क्वेश्चन ना आए। करंट हमारे लिए, करंट अफेयर्स इतना इम्पोर्टेंट पोर्शन है कि लगभग 20 से 25 क्वेश्चन इस सेक्शन से आते हैं आपके। सो आपका अगर ये सेक्शन स्ट्रांग है सो that आप लीड करते हैं अदर एस्पिरेंट्स के कंपेयर में। सो हम आज जो बात करेंगे वो बात करेंगे जनवरी में हुई घटनाओं के बारे में, जनवरी 2020। क्योंकि आप देखेंगे कि करंट का कोई वैसे दायरा नहीं है, लेकिन एग्जाम में जो आपका आता है मोस्टली अगर 25 क्वेश्चन आ रहे हैं तो उसमें 20 से 22 जो क्वेश्चन रहते हैं वो इसी 6 महीने के लास्ट के 6 मंथ के करंट अफेयर्स से उठाए जाते हैं। रेस्ट जो क्वेश्चन रहते हैं वो कहीं से भी ले सकते हैं, उसका कोई दायरा फिक्स नहीं है। 1 साल पुराना भी आपसे पूछ सकते हैं, 2 साल पुराना, 4 साल पुराना। लाइक अगर अभी मैं बात करूं आरओ एग्जाम की तो उसमें डिफेंस एक्सपो जो पूछा था उसमें प्रीवियस ईयर के भी पूछ लिए। सो वो कोई दायरा फिक्स नहीं है, लेकिन हम मैक्सिमम को कवर करने की कोशिश करेंगे। So friends, before starting the session मेरे बारे में थोड़ा सा आप जान लें। मैं बाया एजुकेशनल बीटेक और एमबीए हूँ। 10 साल का प्रोफेशनल एक्सपीरियंस रहा है मेरा। Last time I have work with Vodafone Idea Limited as a assistant manager.
Along with these 10 years, last 4 years मैंने ऑफलाइन टीचिंग मैं भी दिया है। ये पार्ट टाइम मैं ऑफलाइन टीचिंग भी करता था और उनमें से कुछ स्टूडेंट अभी सिलेक्ट भी हैं, गवर्नमेंट जॉब में हैं। ये मेरा खुद का सिविल एक्सपीरियंस रहा है। इन 2012 एंड 14 मैंने यूपीएससी का इंटरव्यू दिया हुआ है। मेंस मल्टीपल टाइम UPPSC का 2013 से 17 हर साल दिया है। इन सालों में 3 बार मैंने UPPSC का भी इंटरव्यू दिया है। आरओ मेंस 2014 और 17 में लिखा हुआ है, और जब आयोग करवाता था लोअर पीसीएस तो उसमें 2013 और 15 में इंटरव्यू दिया है। तो ये मेरा कुछ प्रोफेशनल, एकेडमिक और सिविल एक्सपीरियंस था। अभी ये किसके लिए एग्ज़ाम जो सीरीज में लेके आया हूँ करंट अफेयर्स, किसके लिए फ़ायदेमंद होगी? सो जो भी UPPSC 2020 अभी 11 अक्टूबर को है, देने वाले हैं, तैयारी कर रहे हैं, सो उनके लिए बहुत इंपॉर्टेंट होने वाला है। साथ में UPSSSC के भी आपको पता है ढेर सारी वैकेंसीज ओपन हुई हैं, सो वो कोई भी आप एग्ज़ाम देंगे उसके लिए भी ये उतना ही फ़ायदेमंद रहेगा, क्योंकि इसमें जो मैं पढ़ाऊँगा वन लाइनर भी रहेंगे आपके, डिटेल किसी चीज़ का डिटेल बताना है सो डिटेल भी रहेगा, सारी चीज़ें रहेंगी उसमें इंक्लूड। सो जुड़े रहें। और स्टार्ट करने से पहले एक चीज़ और मैं आपको बता देना चाहता हूँ कि अगर आप Unacademy प्लेटफॉर्म पर अभी नहीं हैं सो आपको Unacademy प्लेटफॉर्म क्यों ज्वाइन करना चाहिए, इसके बारे में भी आप जान लें बहुत बेहतर तरीके से, ताकि अगर आप अभी तक ज्वाइन नहीं हैं प्लस पर या आप अभी ऐप यूज नहीं कर रहे हैं सो that आप यूज करें और जल्दी से जल्दी उसको आप फॉलो करें, प्रोफाइल पर आएँ, देखें कि किस तरीके से हम लोग स्टडी कराते हैं, क्या रहता है, और बेसिकली कहा जाए तो एक ऑफलाइन और ऑनलाइन प्लेटफॉर्म में क्या डिफरेंस है। और ऑनलाइन की भी मैं बात करूं सो ऑनलाइन Unacademy में और अदर ऑनलाइन जो इंस्टीट्यूट है उनमें क्या डिफरेंस है उसके बारे में एक बार देख लेते हैं, फिर इसके बाद में हम क्लास को स्टार्ट करेंगे। देखो, आप कोई भी ऑफलाइन इंस्टीट्यूट ज्वाइन करोगे, पहला जो कंसर्न मेन आता है वो आता है फी को लेकर। ऑफलाइन एक अच्छे नॉर्मल इंस्टीट्यूट की फी 50 से 60 हज़ार सालाना होती है, कोई बहुत अच्छा है तो 90 से ये 1.5 लाख रुपए तक होती है। बट अगर हम बात करें Unacademy की प्लस प्लेटफॉर्म की, देखो Unacademy में भी दो टाइप की चीज़ें होती हैं, एक स्पेशल और एक प्लस।
स्पेशल जो है वो एक आपका फ्री और डेमो प्लेटफॉर्म है। यहाँ पर आप क्या है देख सकते हैं कि किस तरीके के हम स्टडी कराएंगे आपको, क्या फी स्ट्रक्चर है, क्या सुविधाएं आपको मिलेंगी, वो सारा आप स्पेशल में देख पाते हैं। और अगर मैं बात करूं प्लस की, सो प्लस एक पेड प्लेटफॉर्म है। हालांकि इसकी फीस बहुत ही नॉमिनल रखी गई है, जो मैं कंपैरिजन कर रहा हूं। अगर यहाँ हम 12 मंथ का 1.5 लाख रुपए तक पे करते हैं, 60,000 नॉर्मल इंस्टीट्यूट में पे करते हैं, तो यहाँ आपको सिर्फ पे करना होता है 7,000 रुपीज़ फॉर 12 मंथ। और ये 7,000 रुपीज़ भी एक्चुअली आपको देना नहीं होता है, इसमें 10% ऑफ होता है अगर आप कोई किसी भी एजुकेटर का referral code use करते हैं। लाइक अगर आप मेरा यूज करना चाहते हैं तो मेरा referral code है संदीप SANDEEP Rajpoot, ये मेरा referral code है। इसको जब आप फिल करेंगे, अप्लाई करेंगे, तो ये ऑटोमेटिकली 10% डिडक्ट हो जाएगा और आपको जो पे करना होगा सिर्फ 6300 रुपये पे करना होगा 12 मंथ का। अगर आप इकट्ठा नहीं पे करना चाहते, so there is a option of EMI also, आप EMI के through without any extra charge दिए इसको पे कर सकते हैं। और अगर आप 12 मंथ आपको लगता है कहीं ऐसा तो नहीं कुछ गड़बड़ है, समझ में नहीं आएगा क्या होगा अंदर क्या है, तो आप 3 मंथ 6 मंथ का भी ले सकते हैं कोर्स, उनकी फीस उस हिसाब से है। ठीक है, तो ये एक तो फी में आप देखेंगे कि लगभग 10% सॉरी 10 टाइम्स लोअर है। सेकंड अगर मैं बात करूं फैकल्टी की, सो फैकल्टी की अगर हम बात करते हैं तो यहाँ पर जहाँ आपको मिलते हैं 5 से 7 teacher approx, Unacademy plus platform पर एक एक कैटेगरी, लाइक मैं अगर UPPSC की बात करूं तो लगभग 50 टीचर हैं, 50 एजुकेटर हैं आपके। सो ये 50 एजुकेटर से आप पढ़ने के लिए एकदम फ्री हैं। आप मेरा referral code use करें या किसी और का, ये सारे के सारे टीचर्स अवेलेबल होंगे आपके लिए। मीन्स कि आपके पास में फ्लेक्सिबिलिटी बहुत ज़्यादा है। मतलब आपको अगर मेरा पढ़ाना पसंद नहीं है सो that आप और किसी टीचर से पढ़ सकते हैं। बहुत सारे टीचर साइंस पढ़ाते हैं, बहुत सारे ज्योग्राफी पढ़ाते हैं, हिस्ट्री पढ़ाते हैं, आपके सारे टॉपिक कवर किए जाएंगे। ठीक है, सो यही फैकल्टी की अगर हम बात करें तो 10 टाइम्स ग्रेटर है। थर्ड एंड मोस्ट इम्पॉर्टेंट कि अगर यही फ्लेक्सिबिलिटी को हम थोड़ा सा अलग तौर पर डिफाइन करें तो जहाँ क्या होता है, एक ऑफलाइन कोचिंग इंस्टीट्यूट में किसी वजह से आप जॉब कर रहे हैं, टाइमिंग आपकी मैच नहीं हो पाती, आप क्लास नहीं ले पाते। यहाँ जॉब वालों के लिए बहुत ही बेनिफिशियल प्लेटफॉर्म है, because आपके पास में रिकॉर्डेड सेशन अवेलेबल होते हैं हर समय। जब भी आप प्लस के सब्सक्राइबर हो जाएंगे आप रिकॉर्डेड सेशन देख पाएंगे हर एक एजुकेटर का। मीन्स अगर आपका 3 से 5 आप जॉब कर रहे हैं, उस समय कोई क्लास चल रही है तो उसी चीज़ को आप 5 से 7 में देख सकते हैं। आपके पास में कोई बाउंडेशन नहीं है। हर एक रिकॉर्डेड सेशंस की PDF भी आपको मिलेगी समराइज, ताकि आप जल्दी से रिवीजन भी कर सकें। एक मेंटरशिप भी दी जाती है कि from the starting, from the beginning, pre mains interview तक हम लोग जाते हैं आपको साथ लेके। जैसे ही प्री में आपका सिलेक्शन होगा, हम आपको मेंस की तैयारी कराएंगे, फुल डिटेल नोट्स बनवाएंगे, आपको लिखने का तरीका बताएंगे, सारी चीज़ें होंगी उसमें। और जब मेंस क्वालिफाई करके आप इंटरव्यू पे जाओगे तो रियल इंटरव्यू होने से पहले हमारा पैनल आपको मॉक इंटरव्यू की तैयारी कराएगा, ताकि वहां पर आपसे कोई मिस्टेक ना हो। सो that अगर आप अभी तक नहीं जुड़े हैं सो डेफिनेटली बहुत ही अच्छा प्लेटफॉर्म है, आपको जुड़ना चाहिए। बहुत ही मिनिमल फीस है, उसको आप पे करके सब्सक्राइब कर सकते हैं। यूज करना ना भूलें मेरा referral code Sandeep Rajpoot. ठीक है, चलो अब हम अपने सेशन पे चलते हैं और आपको मैं बताता हूँ जनवरी माह में हुई इम्पोर्टेंट घटना। ठीक है, सबसे पहले हम बात करेंगे मनोज मुकुंद नरवाने, इनका नाम चर्चा में आया था जनवरी माह में। ये कौन है? ये आपके बनाए गए हैं 28वें सेना अध्यक्ष। संख्या याद रखें, सेना अध्यक्ष तो आपको याद रह जाएगा, लेकिन संख्या भी ना भूलें, संख्या याद रखें। ये बनाए गए हैं 28वें सेना अध्यक्ष। कई बार क्वेश्चन कथन कारण से रिलेटेड होके पूछता है, सो या एक से अधिक विकल्प देके पूछता है। तो मुकुंद नरवाने के पहले कौन थे ये भी आपको जानना जरूरी है। पहले थे जो जिनको बनाया गया है chief defence staff Bipin Rawat. ठीक है, बिपिन रावत थे आपके 27वें नंबर के, जो बने हैं आपके CDS, chief of defence staff. ठीक है, बहुत ही इंपॉर्टेंट। इसके बाद में मैं बात करूं, अगर स्वच्छ सर्वेक्षण हुआ था, स्वच्छता सर्वेक्षण, ठीक है, स्वच्छता सर्वेक्षण की अगर मैं बात करूं तो 10 लाख वाले नगरों में पहला स्थान जो प्राप्त हुआ है वो हुआ है आपके इंदौर को, फर्स्ट पोजीशन पर है। और ये है आपका ग्रेटर देन 10 लाख पॉपुलेशन वाले शहरों में।
पहले नंबर पर, ठीक है। और अगर मैं बात करूं कि बिटवीन पॉपुलेशन अगर आपकी 1 से 10 लाख के बीच में है, सो उसमें किसको पहला स्थान मिला है? सो 1 से 10 लाख वाले में मिला है जमशेदपुर। ध्यान रखें दोनों को, ठीक है। एक फंड बनाया गया है 5 साल के लिए, ठीक है, जिसको बोला है नेशनल इंफ्रास्ट्रक्चर पाइपलाइन। ये जो आपका फंड दिया गया है, बनाया गया है, अवसंरचना विकास के लिए बनाया गया है, इंफ्रास्ट्रक्चर विकास के लिए बनाया गया है। 102 लाख करोड़, ठीक है, 102 लाख करोड़ रुपए इसमें इन्वेस्ट किए जाएंगे अवसंरचना के विकास के लिए। बहुत ही ज़्यादा इम्पोर्टेंट है। आपने देखा होगा बजट में कि हमने टारगेट किया है 5 ट्रिलियन अर्थव्यवस्था बनने का। सो 5 ट्रिलियन अर्थव्यवस्था बनने के लिए ये सारी कवायद की जा रही है। 102 लाख करोड़ रुपए दिए जाएंगे और ये 102 लाख करोड़ किस हिसाब से कहाँ किन योजनाएं, बेसिकली अभी 65 ऐसी नई परियोजनाएं आइडेंटिफाई की हैं जिनमें ये पैसा इन्वेस्ट किया जाएगा और ये इन किस तरीके से होना है उसके लिए एक समिति बनाई गई है जिसके अध्यक्ष हैं आपके अतनु चक्रवर्ती। नाम याद रखें, अतनु चक्रवर्ती। इनकी अध्यक्षता में बनाई गई है एक समिति कि भाई हम 102 लाख करोड़ दे रहे हैं तो किस हिसाब से इसका प्रयोग होना है, किस योजना में क्या लगना है। और ये जो काम होगा ये होगा 2019 से लेके 2025 तक बात की गई है इसमें, ठीक है। एक ऐप आया था मनी ऐप, कई बार आपसे ऐप से रिलेटेड क्वेश्चन पूछते हैं। सो एक ऐप है आपका मनी ऐप, ये डेवलप किया है बेसिकली आरबीआई ने, वैसे लोगों के लिए है ये जो देख नहीं सकते, विजुअली डिसेबल पर्सन्स हैं। तो सबसे पहले आपको याद रखना है किसके लिए है, विजुअली डिसेबल पर्सनों की, और बनाया किसने है, आरबीआई ने। ये नोट पहचानने के लिए बेसिकली बनाया गया है, जो देख नहीं सकते कि कौन 500 का है, कौन 100 का है, कौन 2000 का है। सो इसको बोलते हैं मनी ऐप। अगर मैं फिर इसको एक्रोनम को सही करूं तो ये है आपका मोबाइल एडेड नोट आइडेंटिफायर।
ये एक ऐप का विकास किया है आरबीआई। फिर एक महोत्सव मनाया गया था, कहाँ पर मनाया गया था ये पूछ लेते हैं आपसे। उस महोत्सव का नाम है धानु जात्रा। किस किस को पता है कि धानु जात्रा महोत्सव कहाँ पर मनाया गया है? तो धानु जात्रा महोत्सव की अगर हम बात करें, ये मनाया गया है आपका उड़ीसा में। ओके, ठीक। अभी काफी सारा बैंक में क्या होता है कि बैंक, जो छोटे छोटे बैंक हैं, कर्ज देते हैं और उनका कर्ज रिटर्न नहीं होता। सो आरबीआई ने क्या किया है, आरबीआई ने बोला है कि जो भी आपके सहकारी बैंक हैं इनका संचालन अपने अंतर्गत रखेगा सहकारी बैंकों का आरबीआई, और इसमें उन्होंने मैक्सिमम लिमिट ऋण देने की जो डिसाइड कर दी है वो कर दी है आपकी 25 लाख। ये कर दी है आपकी 25 लाख, यानी सिर्फ आप 25 लाख तक ही ऋण दे सकते हैं, इससे ऊपर सहकारी बैंक अब ऋण नहीं दे पाएंगे। ठीक है, एक और लोगों का नाम आया है, उनको आप ध्यान रखें, उमारो सिसोको। ये क्या है, ये बनाए गए हैं आपके गिनी बिसाऊ एक देश है उसके राष्ट्रपति। कई बार पूछ लेते हैं, जो चर्चा में रहते हैं आपको पता है, पूछते हैं। सो गिनी बिसाऊ के प्रेसिडेंट बनाए गए हैं उमारो सिसाको। फिर मैं बात करूं, एक जगह है पलाऊ, ठीक है, पलाऊ ने क्या किया है अभी, जो सनस्क्रीन होती है उस पर प्रतिबंध लगा दिया। इनका मानना है इससे समुद्र का जल या समुद्र परिस्थितिकी प्रभावित हो रही है, वहाँ के जीव मर रहे हैं, तो सन क्रीम पर प्रतिबंध लगाने वाला, बैन करने वाला ये पहला देश है। याद रखें आप, सन क्रीम को प्रतिबंध करने वाला पहला देश। फिर मैं बात करूं आपसे तो एक मूवी आई है the last colour. ये चर्चा में क्यों रही है? ये चर्चा में बेसिकली इसलिए रही है क्योंकि इसको शामिल किया गया था 2019 के ऑस्कर अवार्ड की फीचर फिल्म सीरीज में।
इंडिया की है, सो थोड़ा सा इम्पोर्टेंट है। बनारस के ऊपर बनाई गई है, विधवाओं के जीवन के ऊपर। Oscar award feature film list में ये शामिल हुई है, इंडिया की, ठीक है। सो ध्यान रखना है, the last colour पूछा जा सकता है आपसे, बनारस के ऊपर है ये। कृषि कर्मण एक पुरस्कार दिया जाता है कृषि में अच्छे करने वाले राज्यों को। सो कृषि कर्मण जो पुरस्कार है आपका 2017-18 का मिला है अभी 2020 में जनवरी में 2017-18 के लिए काम जो किया है। सो ये पुरस्कार जो मिला है ये मिला है आपके उत्तराखंड को। ओके, ये दिया गया है उत्तराखंड को। एक आपका सिटीजन नागरिकता संशोधन अधिनियम या सिटीजन अमेंडमेंट एक्ट जो बनाया गया था, लाया गया है, अब तो पारित भी हो गया। तो ये सीएए की अगर मैं बात करूं तो ये इसके विरोध में प्रस्ताव लाने वाला पहला राज्य जो बना है वो केरल बना है। इसके विरोध में, याद रखें, विरोध में केरल। ओके, और इसके आगे की अगर मैं बात करूं तो नाम बदल दिया गया है। प्रगति मैदान दिल्ली का एक मेट्रो स्टेशन है, उसका नाम बदल दिया गया है फिलहाल, और उसका नाम बदल रखा गया है सुप्रीम कोर्ट मेट्रो स्टेशन। ये पूरी डे वाइज डे घटनाएं हैं जो जनवरी में घटित होती रही हैं, मैं आपको उसके बारे में बता रहा हूँ। मेट्रो स्टेशन नाम दे दिया गया है, ठीक। नेक्स्ट पेज पर हम और देखेंगे आगे की। 14वां 14th global health care programme मनाया जाएगा कहाँ पर? ग्लोबल हेल्थ केयर 21, ये 2021 में मनाया जाएगा। जगह है आपकी, याद जो रखना है आपको, विशाखापत्तनम, आंध्र प्रदेश। विशाखापत्तनम में मनाया जाएगा, आंध्र प्रदेश में। ओके, फिर मैं बात करूं मालवथा पूर्णा, इनका भी नाम आया था, आप जानते हैं इनको, कहाँ से हैं, इनसे कुछ भी पूछा जा सकता है उठा के। मैं इनके बारे में 3-4 चीजें आपको बताऊंगा। पहले तो ये 6 महाद्वीपों 6 महाद्वीपों की चोटी पर पर्वतारोही हैं और 6 महाद्वीपों की चोटी पर पहुंचने वाली लेडीज हैं इंडिया की। और इनकी एक आत्मकथा है या जीवनी कह लें, आत्मकथा नहीं कह सकते, जीवनी कह सकते हैं, पूर्णा नाम से। इम्पोर्टेंट ये है आपका काफी, पूर्णा नाम से है। और इसको लिखा किसने है वो नाम आपको याद रखना है, वो लिखा है आपका अपर्णा थोता। ठीक है, अपर्णा थोता आपको याद रखना है, इनकी जीवनी को इन्होंने लिखा है। दो और चीज हैं आप याद रख सकते हैं, दामिनी हेल्पलाइन और ई गन्ना ऐप। ये इन दोनों की अगर हम बात करें तो ये यूपी के हैं, यूपी सरकार ने निकाले हैं। दामिनी की जहां तक अगर मैं बात करूं तो ये महिलाओं की सुरक्षा से रिलेटेड है, नाम से ही आपको लग रहा होगा ये महिलाओं की सुरक्षा से रिलेटेड है। और ई गन्ना मोबाइल ऐप की अगर हम बात करें तो गन्ना भुगतान से रिलेटेड सुविधाएं देने के लिए सरकार ने इसको प्रारंभ किया, ई गन्ना ऐप को। ओके ठीक है, चलो और देखते हैं हम आगे और क्या है। एक भारत सरकार ने कुपोषण की समस्या को दूर करने के लिए पोषण अभियान चलाया था। ओके, सो इस पोषण अभियान की अगर मैं बात करूं तो इसमें सबसे खराब और सबसे अच्छा प्रदर्शन करने वाले राज्यों की अगर मैं बात करूं तो सबसे अच्छा प्रदर्शन किया है, मतलब जो मनी मिली है उसका प्रॉपर यूटिलाइजेशन किया है मिजोरम ने। और अगर सबसे खराब की बात करूं तो सबसे खराब प्रदर्शन रहा है आपका पंजाब का। पंजाब ने बिल्कुल बेकार प्रदर्शन किया है आपके पोषण अभियान के तहत। एक उत्सव मनाया गया था लाई हरोबा, बार बार उत्सव महोत्सव से रिलेटेड पूछ लेते हैं, इस बार भी पूछा था कल्चर से रिलेटेड आरओ में 2-3 क्वेश्चन। तो लाई हरोबा कहाँ पर मनाया जाता है? ये मनाया जाता है आपका त्रिपुरा। फिर मैं बात करूं आपका ये इनका नाम याद रखें, काफी इंपॉर्टेंट है, सुरेश चंद्र शर्मा, इनका नाम नहीं भूलना है आपको, याद रखें, काफी इंपॉर्टेंट है क्योंकि ये बनाए गए हैं नेशनल NMC, national medical commission के पहले अध्यक्ष।
पहले अध्यक्ष बनाए गए हैं और ये पहली बार हुआ है। सो ये आपको याद रखना है कि नेशनल मेडिकल कमीशन के पहले अध्यक्ष हैं सुरेश चंद्र शर्मा। इसरो द्वारा एक लॉन्च पोर्ट तैयार किया गया है जहां से विभिन्न उपग्रह भेजे जाते हैं। ठीक है, विभिन्न उपग्रह पृथ्वी की अलग अलग कक्षाओं में स्थापित किए जाते हैं। तो इसरो का सेकंड है ये, सेकंड लॉन्च पोर्ट। ये कहाँ पर बनाया गया है, इसकी जगह का नाम भी याद रखें, काफी इंपॉर्टेंट है, थुथुकुडी। कहाँ पर है ये जगह? थुथुकुडी। थुथुकुडी जगह है आपकी तमिलनाडु में। सो तमिलनाडु में दूसरा लॉन्च पोर्ट है इसरो का। इसके बाद में मैं बात करूं एक ई गजट पोर्टल, मतलब सारी चीज़ें अब ऑनलाइन प्रकाशित होंगी गवर्नमेंट की तरफ से जो है। ये ऐसा करने वाला पहला राज्य बना है आपका उड़ीसा। ई गजट पोर्टल लाने वाला बना है पहला राज्य उड़ीसा। फिर मैं बात करूं आपका एक साइबर सेफ वुमेन अभियान चलाया गया था बच्चों और महिलाओं को साइबर सुरक्षा के बारे में जागरूक करने के लिए। सॉरी, साइबर सेफ वुमेन अभियान, तो ये किस राज्य की पहल है? इसमें साइबर सुरक्षा से रिलेटेड बच्चों और महिलाओं को जागरूक किया जाएगा। ये पहल जो है ये है आपकी महाराष्ट्र सरकार की, याद रखें आप, इम्पोर्टेंट है आपके लिए। फिर मैं बात करूं अगर आपका, तो 2020 ईयर को कई बार हम लोग डिफाइन कर देते हैं। सो 2020 को तेलंगाना ने मनाने के लिए बात की है as a artificial intelligence year. ठीक है, ये किया है तेलंगाना ने। और वर्ल्ड वाइड अगर हम बात करें सो 2020 वर्ल्ड वाइड जो दिया गया था नाम 2020 को, वो दिया गया था international year of nurse and midwife, स्वास्थ्य सेवाकर्ताओं के लिए और विशेषकर नर्सों और दाइयों को समर्पित था 2020। कोरोना वॉरियर्स भी रहे हैं ये, पूरे साल इन्होंने बहुत अच्छा काम किया है। ठीक है, अभी एक स्पेसिफिक है पटोला साड़ी। ठीक है, पटोला साड़ी की अगर मैं बात करूं, ये क्यों चर्चा में आई है, तो ये इसलिए आई है कि इसकी प्रोसेसिंग के लिए खादी ग्राम विकास उद्योग ने, KVIC ने, खादी ग्राम विकास उद्योग बोर्ड ने एक प्रोसेसिंग प्लांट लगाया है। वो प्रोसेसिंग प्लांट लगाया है किस जगह पर, इस वजह से चर्चा में आया। और ये पहला है ऐसा, तो कुछ भी ऐसा पहला होता है, मैंने हमेशा से बताया UPPSC के लिए बहुत इंपॉर्टेंट होता है। तो ये प्रोसेसिंग प्लांट लगाया जो गया है वो गुजरात में लगाया गया। ओके, फिर आपका बहुत ही ज़्यादा इम्पोर्टेंट 107वां भारतीय विज्ञान कांग्रेस, इसका आयोजन कहाँ होना है, काफ़ी इम्पोर्टेंट है, ना केवल ये, इसकी थीम भी। इसका आयोजन जो होना है वो होना है आपका बंगलुरु में, और इसकी जो थीम होगी वो ग्रामीण विकास पर बेस्ड होगी। थीम की अगर मैं बात करूं तो ये है आपका rural development, science and technology rural development, ग्रामीण विकास। थीम बहुत इंपॉर्टेंट है, याद रखें, रूरल डेवलपमेंट थीम है इसकी, ठीक है। और विश्व पुस्तक मेला का आयोजन किया गया था, इसकी भी किस पर बेस्ड था ये याद रखने की जरूरत है आपका। विश्व पुस्तक मेला जो था वो गांधी जी के ऊपर बेस्ड था इस बार। इसकी अगर मैं बात करूं तो इन्होंने दे रखा था गांधी राइट the writers writer. विश्व पुस्तक मेला इस थीम के साथ में आयोजित हुआ था। ओके, ध्यान रखना है आपको, काफी इंपॉर्टेंट है ये गांधी the writers writer. एक नेक्स्ट पेज पे हम लोग देखते हैं, चलो अभी जगह है यहीं पर हम आपको बता देते हैं। खेलो इंडिया गेम्स का जो आयोजन हुआ है वो कहाँ हुआ है, ये क्वेश्चन अभी रिसेंट में पूछा है, I think सभी को पता होगा। खेलो इंडिया के बारे में आप जान लो, इसका आयोजन हुआ है गुवाहाटी में, खेलो इंडिया यूनिवर्सिटी गेम। और पहली पोजीशन पे जो जीता है वो है महाराष्ट्र, 78 पदक के साथ फर्स्ट पोजीशन पर रहा है।
खेलो इंडिया गेम्स है गुवाहाटी, कंफ्यूज मत होइएगा। खेलो इंडिया यूनिवर्सिटी गेम्स जो हैं वो आपके भुवनेश्वर में हुए हैं। खेलो इंडिया गेम्स जो हैं वो गुवाहाटी में हुए हैं। महाराष्ट्र फर्स्ट पोजीशन पर रहा है 78 पदक के बाद में, उसके बाद पहला ही याद रखें, लेकिन इंफॉर्मेशन के लिए बता दूं कि उसके बाद में हरियाणा और दिल्ली रहा है। ठीक है, चलो नेक्स्ट पेज पे देखते हैं बाकी का। एक आपका पुरस्कार दिया गया है जो आपको ध्यान रखना है, इंपॉर्टेंट है आपका इंदिरा गांधी पुरस्कार 2020। ये किसको दिया गया है? तो ये हैं आपके आर रामानुजम, इनको मिला है। ठीक है, अब बात करूंगा मैं एक छोटा सा आप ध्यान रखें, गोल्डन ग्लोब अवार्ड की, ऑस्कर अवार्ड की तरह ये भी है, लेकिन इसमें कुछ थोड़ा सा चेंज है, सो उसको देखें। मैं बता देता हूं आपको, 3-4 चीज़ें जानना जरूरी होती है। अवार्ड, गोल्डन ग्लोब अवार्ड हो या आपका राष्ट्रीय पुरस्कार, फिल्म पुरस्कार अवार्ड हो या आपका ऑस्कर अवार्ड हो, तो उसमें हम जो बात करते हैं 2020 में क्या हुआ है, इसमें बेस्ट अगर हम फिल्म की बात करेंगे वो चेंज है। बेस्ट फिल्म जो दिया गया है वो दिया गया है 1917 को, 1917 को। और बेस्ट डायरेक्टर का जो अवार्ड दिया है इसी मूवी के लिए डायरेक्ट करने वाले सैम मेंडेस को। फिर मैं अगर बात करूं एक्टर, बेस्ट एक्टर, तो बेस्ट एक्टर का जो अवार्ड दिया है वो दिया है जोकिन फिनिक्स को, इनको दिया है आपका बेस्ट एक्टर का अवार्ड। और ये जिस मूवी के लिए दिया गया है वो मूवी थी जोकर। और बेस्ट एक्ट्रेस की अगर मैं बात करूं तो बेस्ट एक्ट्रेस का अवार्ड जो मिला है वो मिला है रैनी जेलवेगर को। और ये किसके लिए मिला है? सो ये मिला है आपका मूवी थी जूडी। ओके, सो फ्रेंड्स आज के लिए इतना ही, और नेक्स्ट सेशन में मैं फिर मिलूंगा जनवरी के बाकी के करंट अफेयर्स से रिलेटेड घटनाओं के बारे में आपको बताने के लिए। तब तक जुड़े रहें और जो लोग स्टिल अभी मेरे को फॉलो नहीं कर रहे हैं सो ऐप में जाके ऑल एजुकेटर में सर्च करें, Unacademy ऐप डाउनलोड करें। डाउनलोड करने के बाद UPPSC and UPSSSC category में फॉलो करें Sandeep Rajpoot. और you can join me if you want to take the plus subscription for 10% off. You can use the code Sandeep Rajpoot, SANDEEPRAJPOOT। इस कोड का यूज करें और सब्सक्राइब करें plus Unacademy plus, so that you can make your preparation sharp and complete. So thank you friends, मिलते हैं नेक्स्ट सेशन।